हेलो दोस्तों, fear the Walking Dead का हमारा सफ़र अधूरा ही रह गया था और मैं इसे अब आगे की ओर बढ़ाना चाहती हूँ। इस वीडियो में मैंने एक्सप्लेन किया है सीज़न टू का पार्ट टू और इसमें मैंने कवर किए हैं एपिसोड सिक्स टू टेन। इस एपिसोड की शुरुआत स्ट्रैंड से होती है, जो कि मैक्सिकन मिलिट्री को कुछ पैसे देकर आगे जाने का रास्ता क्लियर करवा लेता है। लेकिन तभी एक गन फाइट हो जाती है और उस फाइट में स्ट्रैंड के वो दोनों मैक्सिकन सोल्जर्स मारे जाते हैं। उन लोगों का पूरा ग्रुप किसी तरह से एबिगेल से बाहर निकल कर आ जाता है और वो लोग लैंड तक पहुंच जाते हैं। वो सभी लोग एबिगेल फैमिली की लैंड की ओर मूव करना शुरू कर देते हैं। रास्ते में उन लोगों का सामना बहुत सारे अनडेड से होता है। मेडिसिन उन लोगों का सामना करते हुए ग्राउंड के ऊपर गिर जाती है। क्रिस वहीं उसके बाजू में खड़ा हुआ उसे देखता है, लेकिन वो उसे बचाने के लिए आगे नहीं बढ़ता। एलिशिया इस बात को नोटिस करके तुरंत ही मेडिसिन के पास आकर उसे बचा लेती है। सभी लोग किसी तरह से बचते बचाते एबिगेली फैमिली के कंपाउंड तक पहुंच जाते हैं। एबिगेली फैमिली को सीलिया लीड कर रही थी। सीलिया उन लोगों का वेलकम करती है और उन लोगों को अपने वेपन्स कंपाउंड के बाहर ही छोड़ देने के लिए कहती है। स्ट्रैंड तुरंत ही अंदर जाकर अपने फ्रेंड थॉमस से मिलता है। थॉमस को अनडेड ने बाइट कर लिया था और अब वो मरने ही वाला था। एलिशिया तुरंत ही रात में जाकर क्रिस से सुबह हुए मेडिसिन के साथ वाले इवेंट के बारे में बात करती है। क्रिस उन सब बातों को सुनने से मना कर देता है और वो एलिशा को धमकाने लग जाता है कि अगर उसने इस इवेंट की किसी के भी सामने चर्चा की तो अच्छा नहीं होगा। इधर निक और सीलिया के आपस में बहुत अच्छी बॉन्डिंग बन जाती है। सीलिया बताती है कि वो अनडेड को अलग ही नजरिए से देखा करती है। उसे लगता है कि वो लोग एक नए जीवन की शुरुआत हैं। निक भी सीलिया की इन बातों से एग्री करता है। इधर थॉमस और स्ट्रैंड आपस में बातें करते हैं। थॉमस और स्ट्रैंड आपस में बहुत ही अच्छे दोस्त थे। थॉमस की हालत को देखकर स्ट्रैंड उसके साथ मरने की प्लानिंग बनाता है। सीलिया स्ट्रैंड के डिसीजन को सुनकर बहुत ज्यादा खुश हो जाती है। वो स्ट्रैंड और थॉमसन के लिए कुछ पॉइजनस कुकीज तैयार करती है और उन लोगों को खाने के लिए दे देती है। डैनियल को उस जगह को देखकर शक होने लग जाता है। वो रात में उठकर उस जगह को एक्सप्लोर करने लग जाता है। उसे एक जगह पर सेलर में बंद हुए बहुत सारे अनडेड लोग दिखाई दे जाते हैं। उन लोगों को देखकर डैनियल समझ जाता है कि वो सभी लोग सीलिया की फैमिली को बिलोंग करते थे और उसी के फैमिली मेंबर्स थे। डैनियल इस बारे में सीलिया से बात करता है। सीलिया डैनियल के सामने एक्सेप्ट करती है कि वो बिल्कुल सही कह रहा था। उसने अपने सभी रीएनिमेट हुए फैमिली मेंबर्स को एक जगह पर इकट्ठा करके रखा हुआ था। इधर एलिशिया मेडिसिन से क्रिस के बारे में बात करती है। उसे क्रिस का बर्ताव बहुत अलग लग रहा था। मेडिसिन एलिशिया की इन बातों को सुनती है और क्रिस के बारे में ट्रेविस से बात करती है। ट्रेविस अपने बेटे का पक्ष लेकर मेडिसिन से लड़ने लग जाता है। ट्रेविस समझता है कि मेडिसिन क्रिस की मदद नहीं करना चाहती और वो उसे ब्लेम करने लग जाता है। मेडिसिन ट्रेविस की इन बातों से बहुत ज़्यादा अपसेट हो जाती है और वो सोने के लिए एलिशिया के पास पहुंच जाती है और वो उस रात एलिशिया के साथ ही सो जाती है। रात में एक गनशॉट की आवाज़ सुनकर एलिशिया और मेडिसिन की आंख खुल जाती है। वो दोनों क्रिस को अपने बाजू में खड़ा हुआ देखते हैं। क्रिस उन दोनों को जगा हुआ देखकर तुरंत ही वहां से बाहर की ओर भाग जाता है। जो गनशॉट की आवाज मेडिसिन और एलिशिया ने सुनी थी वो स्टैंड की गन की आवाज थी। उसने अपने सुसाइड का प्रोग्राम कैंसिल कर दिया था और उसी ने थॉमस को अपनी गन से मार दिया था। स्ट्रैंड नहीं चाहता था कि थॉमस मर के रीएनिमेट हो जाए और वो अनडेड के ग्रुप में शामिल हो जाए। एपिसोड के एंड में बहुत सारे फ्लैशबैक्स दिखाए जाते हैं, जहां पर एक चर्च भी दिखाया जाता है। सीलिया उस कम्युनिटी की मेंबर थी। वो वहां मौजूद सभी लोगों को पॉइजनस कुकीज खिला रही थी। थॉमस तभी वहां पर पहुंच जाता है। वो वहां के लोगों को बचाने के लिए आया था, लेकिन उससे लेट हो जाता है। वो देखता है कि सीलिया ने उसके पहुंचने से पहले ही सभी लोगों को कुकीज खिला दी थी और वहां मौजूद सभी लोग मर के रीएनिमेट होने लगे थे। सीलिया को पता चलता है कि स्ट्रैंड ने थॉमस को मार दिया है और अब वो रीएनिमेट नहीं हो पाएगा। वो बहुत ज्यादा गुस्से में आ जाती है और उन लोगों के पूरे ग्रुप को उस जगह को छोड़कर जाने के लिए कहती है। इधर क्रिस अपने पकड़े जाने के डर से उस जगह को छोड़कर भाग चुका था। मेडिसिन क्रिस के बारे में जाकर ट्रेविस को बता देती है। ट्रेविस मेडिसिन के मुंह से क्रिस के बारे में सुनकर बहुत ज्यादा हैरान हो जाता है और वो क्रिस को ढूंढने के लिए तुरंत ही बाहर की ओर चला जाता है। इधर डैनियल को अपनी मरी हुई वाइफ ग्रिसेल्डा के बुरे बुरे सपने आने लग जाते हैं। डैनियल उसी दिन ओफेलिया के साथ वॉक कर रहा था। अचानक ही उसे हेलुसिनेशन होने लग जाता है और वो तुरंत ही सीलिया के एक आदमी के ऊपर अटैक कर देता है। सीलिया के सभी लोग डैनियल को इस तरह से देखते हैं और उसे पकड़कर सेलर के अंदर बंद कर देते हैं। डैनियल उस समय भी हेलुसिनेशन में था। वो बहुत बुरी तरह से चिल्लाने लग जाता है। निक सीलिया को बहुत ज्यादा पसंद करने लगा था और अनडेड को लेकर उसके जो विचार थे उनसे वो पूरी तरह से एग्री करता था। निक सीलिया को इम्प्रेस करने के लिए उसके बेटे लुइस को लेकर आ जाता है, जो कि रिएनिमेट हो चुका था। सीलिया निक से बहुत ज्यादा इम्प्रेस्ड हो जाती है और वो स्ट्रेंड के अलावा उन सभी लोगों को वहां रुकने की परमिशन दे देती है। सीलिया स्ट्रेंड से उस दिन शाम होने से पहले ही उस जगह को छोड़ देने के लिए कहती है। मेडिसिन को अपने बेटे निक की अनडेड के बारे में राय जानकर बहुत ज्यादा दुख होता है। इधर ट्रेविस क्रिस को ढूंढ रहा था। उसे कंपाउंड के बाहर एक घर के अंदर क्रिस की मौजूदगी का पता चलता है। क्रिस ने उस घर के अंदर एक बच्चे को बंदी बना लिया था और वो उस बच्चे के फादर को उस बच्चे को मारने की धमकी दे रहा था। ट्रेविस वहाँ पर पहुँच चुका था। वो किसी तरह से क्रिस के हाथ से गन को ले लेता है। क्रिस उस घर को छोड़कर बाहर निकल जाता है। ट्रेविस तुरंत ही उसके पीछे पहुंचकर उसे पकड़ लेता है। ट्रेविस उसे अपने साथ घर वापस लौटने के लिए कहता है। क्रिस ट्रेविस को बताता है कि वो बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेट हो चुका है और अब वो उन लोगों के ग्रुप के साथ और ज्यादा समय तक नहीं रहना चाहता। क्रिस ट्रेविस के साथ वापस लौटने से मना कर देता है। इधर ट्रेविस को गए हुए बहुत टाइम हो चुका था। निक भी ट्रेविस और क्रिस को ढूंढने के लिए बाहर निकल जाता है। निक बहुत जल्दी ही ट्रेविस और क्रिस के पास पहुंच जाता है। ट्रेविस निक को बताता है कि वो अब क्रिस के साथ वहीं पर रुकना चाहता है और वो लोग ग्रुप के पास वापस नहीं लौटने वाले थे। ट्रेविस निक को अपने डिसीजन के बारे में बताकर उसे वहां से वापस जाने के लिए कहता है। निक ट्रेविस की बात को सुनता है और तुरंत ही वापस लौट आता है। कंपाउंड के अंदर मेडिसिन सीलिया के पास पहुंच जाती है और उसे निक से दूर रहने के लिए कहती है, लेकिन सीलिया उसकी कोई भी बात सुनने से मना कर देती है। मेडिसिन इतनी ज्यादा गुस्से में आ जाती है कि वो सीलिया को मारने का मन बना लेती है। वो मनी मन प्लान करती है और सीलिया से फ्रेंडली होने का दिखावा करने लग जाती है। मेडिसिन सीलिया को अपने फैमिली मेंबर्स जो कि रिएनिमेट हो चुके थे उन तक ले जाने के लिए कहती है। सीलिया तुरंत ही मेडिसिन को सेलर तक लेकर आ जाती है और वो वहां का दरवाजा खोल देती है। मेडिसिन मौके का फायदा उठाकर सीलिया को उसी सेलर के अंदर उसके रिएनिमेट हुए फैमिली मेंबर्स के साथ बंद कर देती है। इधर डैनियल अपने आप को किसी तरह से आजाद कर लेता है। वो रिएनिमेट हुए लोगों के सेलर तक पहुंच जाता है और वहां मौजूद गैसोलीन का यूज करके उस सेलर में आग लगा देता है। आग चारों ओर फैल जाती है और वो बिल्डिंग पूरी तरह से जलने लग जाती है। डैनियल वहां से बाहर निकलने की कोशिश करता है, लेकिन वो वहीं पर गिर जाता है। स्ट्रैंड, ओफेलिया, एलिशिया और मेडिसिन एक ट्रक में बैठकर बाहर की ओर निकलने लग जाते हैं। तभी उन लोगों के ट्रक के सामने निक आ जाता है। निक उन लोगों को बताता है कि उससे ट्रेविस और क्रिस का कोई भी पता नहीं चला था। निक उन लोगों के ग्रुप के साथ कंपाउंड से बाहर जाने से मना कर देता है। निक उन लोगों को बताता है कि वो सीलिया की बातों पर पूरी तरह से यकीन करता था। निक उन लोगों को ये भी बताता है कि वो जानता है कि उन लोगों का ग्रुप अपने सामने आने वाली सभी चीजों को खत्म करता हुआ जा रहा था और वो अब उस ग्रुप का हिस्सा नहीं बने रहना चाहता। मेडिसिन निक को अपने साथ ले जाना चाहती थी, लेकिन स्ट्रैंड मौके की नजाकत को समझता है और तुरंत ही ट्रक को ड्राइव करता हुआ एक और ले जाता है। निक अकेला ही एक डायरेक्शन की ओर मूव कर जाता है। निक ने सीलिया के ही एक फॉर्मर कम्युनिटी मेंबर से तिजोनिया के बारे में सुन रखा था। उसने सुन रखा था कि तिजोनिया में रहने वाले सभी लोग सीलिया को फॉलो करते थे। निक तिजोनिया की ओर मूव कर जाता है।
निक पूरे दिन चलते रहता है और आखिर में शाम के समय वो एक खाली पड़ी हुई बिल्डिंग तक पहुंच जाता है। निक के ऊपर उस बिल्डिंग में मौजूद कुछ लोग अटैक कर देते हैं और उसे उसकी सभी सप्लाईज वहीं छोड़कर जाने के लिए कहते हैं। निक वहां से निकल जाता है और वो बाहर खड़ी हुई गाड़ियों में कुछ सप्लाईज को तलाश करने लग जाता है। तभी उसका सामना कुछ हथियारबंद लोगों से हो जाता है। उन हथियारबंद लोगों का गैंग आते जाते हुए लोगों को लूट रहा था। निक किसी तरह से उन लोगों से बचता हुआ एक और पहुंच जाता है। इस बीच निक ने जितनी भी सप्लाईज इकट्ठी की थी वो भी वो गवा चुका था। निक एक बस में जाकर सो जाता है। निक के ऊपर उस बस में कुछ डॉग्स हमला कर देते हैं। एक डॉग निक के पैर में काट लेता है। निक उन कुत्तों से बचने के लिए उस बस के ऊपर चढ़ जाता है। बहुत सारे रिएनिमेटेड ज़ॉम्बीज वहां पर पहुंच जाते हैं और वो उन कुत्तों को मार देते हैं। रिएनिमेटेड डेड्स को कभी गनफायर और हॉर्न की आवाज सुनाई देती है और वो लोग डाइवर्ट होकर उस डायरेक्शन में मूव कर जाते हैं। इसी बीच निक वहां से बाहर निकल जाता है। निक एक dead को मार डालता है और वो अपने आप को उसकी ब्लड से कवर कर लेता है। निक अपने आप को ब्लड से कवर करके अनडेड लोगों के झुंड में शामिल हो जाता है और उन लोगों के साथ एक डायरेक्शन की ओर मूव कर जाता है। तभी वहां पर हथियारबंद लोगों का झुंड पहुंच जाता है और वो अनडेड के ऊपर गोलियां चलाने लग जाते हैं। वो गुंडों का गिरोह अनडेड के बीच में मौजूद निक को पहचान जाता है, लेकिन तभी अनडेड उन लोगों के ऊपर हमला कर देते हैं। उन लोगों में से दो लोग मारे जाते हैं जबकि तीसरा वहां से भाग जाता है। निक उस झुंड से अलग हो जाता है और अकेला ही एक डायरेक्शन की ओर मूव कर जाता है। निक बहुत ज्यादा डिहाइड्रेटेड था और उसे चोट भी लगी हुई थी। वो आगे बढ़ने के साथ ही बेहोश हो जाता है। निक के पास ही एक सर्वाइवर्स का ग्रुप मौजूद था। उन लोगों की नजर निक के ऊपर पड़ जाती है, लेकिन उन लोगों की लीडर ल्यूसियाना निक की मदद करने से मना कर देती है। इधर निक को बेहोशी में फ्लैशबैक्स दिखाई देने लग जाते हैं। वो अपनी गर्लफ्रेंड ग्लोरिया के बारे में सोचता है। वो अपने फादर के बारे में भी सोचता है और उस बारे में सोचकर उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। वो फ्लैशबैक में मेडिसिन को भी देखता है। वो फ्लैशबैक में एपोकैलिप्स के शुरू के दिनों को देखता है। उसी वक्त वहां पर बारिश होने लग जाती है। बारिश के कारण निक की बेहोशी टूटती है और वो एक बार फिर से तिजुआना की तरफ मूव कर जाता है। तिजुआना सिटी के करीब पहुंचने पर निक का सामना एक बार फिर से ल्यूसियाना के ग्रुप से होता है। ल्यूसियाना का ग्रुप निक को अपनी कम्युनिटी में आने के लिए कहता है। ल्यूसियाना की कम्युनिटी का नाम ला कोलोनिया था। वहाँ पर निक का इलाज होता है और ऐसा करते हुए निक को बहुत सारे दिन बीत जाते हैं। निक देखता है कि उस कम्युनिटी का सिर्फ एक ही एंट्रेंस था और उसके एंट्रेंस पे बहुत सारे अनडेड मौजूद थे, जिनमें से होकर ही एक आदमी उस कम्युनिटी तक पहुंच सकता था। एक आफ्टरनून को निक देखता है कि एक आदमी अपनी मर्जी से उन अनडेड के ग्रुप में शामिल होने के लिए जा रहा था। वो देखता है कि उस आदमी को सभी अनडेड घेर लेते हैं और उसे बाइट कर लेते हैं। कम्युनिटी के सभी मेंबर्स उस आदमी को देख रहे थे और उसके लिए भगवान से प्रेयर कर रहे थे। निक ये देखकर बहुत ज्यादा आश्चर्य करता है। तब लुसियाना उसको बताती है कि जो लोग बाइट कर लिए जाते हैं या जो बहुत बुरी तरह से बीमार होते हैं वो अपने आप को उन अनडेड को सौंप देते हैं। अनडेड नंबर्स में ज्यादा हो जाते हैं जो कि उन लोगों की कम्युनिटी के लिए एक बैरियर के रूप में काम करते हैं और वो लोग अपनी कम्युनिटी के अंदर सेफ रहते हैं। उन लोगों की कम्युनिटी के अंदर आने और जाने के लिए एक बस का यूज हुआ करता था। अंदर आने वाला या बाहर जाने वाला आदमी अपने आप को अनडेड के ब्लड में कवर कर लेता था और तभी वो सेफली बाहर निकल जाता था। इस तरह से वो लोग काफी समय से लोगों से बचकर वहाँ पर रह रहे थे। इसके कुछ समय बाद ही ल्यूसियाना निक को अपने साथ सप्लाई रन पर पास ही के सुपरमार्केट तक चलने के लिए कहती है। उस सुपरमार्केट के ऊपर एक गैंग ने कब्जा करके रखा हुआ था। उस गैंग का नाम लॉस हर्मानोस था। ल्यूसियाना उस गैंग के लोगों को एंट्री फी के रूप में ऑक्सीकोडोन दे देती है और सुपरमार्केट के अंदर चली जाती है। ऑक्सीकोडोन के बदले में उन लोगों को वहां से कुछ चीजें मिल जाती है। निक इस दौरान वहां से एक आइसक्रीम सैंडविच चोरी कर लेता है, लेकिन वो पकड़ा जाता है। निक अपने आप को वहां पर सरेंडर कर देता है। निक उस ग्रुप के लोगों को धमकाने लग जाता है कि अगर उन लोगों ने उनकी सप्लाईज को नहीं बढ़ाया तो वो ऑक्सीकोडोन की डोसेस को कम कर देगा। निक की इस धमकी में आकर वो लोग उन लोगों की सप्लाईज को बढ़ा देते हैं और वो लोग निक को भी वहां से जाने की परमिशन दे देते हैं। ल्यूसियाना निक की इस हरकत से बहुत ज्यादा परेशान हो जाती है। वो निक से कहती है कि अभी तक उन लोगों की कम्युनिटी अनआइडेंटिफाइड थी और अगर निक ने इसी तरह की हरकत की तो वो लोग बहुत जल्दी ही उन लोगों को ढूंढ लेंगे। निक ल्यूसियाना के साथ वापस लौटकर अपनी कम्युनिटी ला कॉलोनिया में आ जाता है। ला कॉलोनिया का लीडर था एलेसेंड्रो, जो कि पहले एक फार्मासिस्ट था। एलेक्सेंड्रो निक को बातों के दौरान बताता है कि वो लोग ये मानते हैं कि dead लोगों से जो जिंदा बचेगा वही इन लोगों की स्पीसीज को आगे तक लेकर जाएगा। अब हम लोगों को मेडिसिन स्ट्रैंड एलिशिया और ओफेलिया को दिखाया जाता है, जो कि बर्निंग कंपाउंड को छोड़कर एबिगेली की ओर पहुंच जाते हैं। वो लोग समुद्र के किनारे जाकर देखते हैं कि एबिगेली को कोई पहले से चुरा कर ले जा चुका है। वो सभी लोग सप्लाईज की खोज करने के लिए वहीं पास में मौजूद एक होटल के अंदर चले जाते हैं। वो लोग उस होटल में देखते हैं कि वहां पर अभी भी हॉट वाटर आ रहा था और बहुत सारे बैरिकेड्स लगे हुए थे। वो सभी लोग समझ जाते हैं कि अभी तक वहां पर कोई ना कोई मौजूद था। एलिशिया और ओफेलिया होटल रूम्स को देखने के लिए चली जाती हैं। ओफेलिया एलिशिया के सामने कहती है कि अब उसे उन लोगों के जिंदा रहने के ऊपर डाउट है।
वो दोनों होटल्स के रूम को देखना छोड़कर एक जगह रेस्ट लेने के लिए रुक जाती हैं। एलिशिया उस रूम में शावर लेने के लिए चली जाती है। एलिशिया शावर लेकर बाहर आती है तो वो देखती है कि ओफेलिया वहाँ से मिसिंग है। तुरंत ही ओफेलिया को ढूँढने लग जाती है। मेडिसिन और स्ट्रेन होटल के बार में मौजूद थे। वो दोनों बहुत ज्यादा ड्रिंक कर लेते हैं। मेडिसिन बहुत ज्यादा ड्रिंक करने के बाद वहाँ मौजूद ग्लासेस को फेंकने लग जाती है। स्ट्रेन वहाँ मौजूद पियानो के साथ छेड़खानी करने लग जाता है। इन लोगों की आवाजों को सुनकर वहाँ मौजूद अनडेड इन लोगों की तरफ अट्रैक्ट होने लग जाते हैं और तुरंत ही पूरे होटल को चारों ओर से घेर लेते हैं। वो सभी लोग अंदर होटल में ही फंसे हुए रह जाते हैं। अब हम लोगों को एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है, जिसमें कि दिखाया जाता है कि उस होटल में एक वेडिंग ऑर्गेनाइज हो रही थी। अचानक ही ब्राइड के फादर को हार्ट अटैक आता है और उसकी डेथ हो जाती है। वो तुरंत ही रिएनिमेट हो जाता है। होटल की मैनेजर एलिना उस सिचुएशन को देखती है और तुरंत ही बॉलरूम के बाहर निकलकर उस रूम को बाहर से लॉक कर देती है। एलिना मानती है कि उसके ऐसा करने से अंदर मौजूद सभी लोग मारे जा चुके होंगे और वो इस तरह से इस बीमारी को बाहर फैलने से रोक पाएगी। एपिसोड एक बार फिर से प्रेजेंट में आता है। होटल को चारों ओर से अनडेड घेर लेते हैं। बहुत सारे अनडेड बैरिकेड्स को तोड़ते हुए अंदर की ओर घुस जाते हैं और वो सीढ़ियों से भी ऊपर चढ़ने लग जाते हैं। एलिशा भी बहुत सारे अनडेड को अपनी ओर आता हुआ देखती है। वो सीढ़ियों के रास्ते को छोड़कर एक्सेलरेटर के रास्ते होते हुए भागने लग जाती है। तभी एलिशिया को एलिना बचा लेती है। एलिना और एलिशिया एक दूसरे को अपने बारे में बता देती हैं। एलिना एलिशिया की स्ट्रैंड और मेडिसिन को ढूँढने में मदद करने के लिए तैयार हो जाती है। बदले में एलिना एलिशिया से अपने भतीजे हेक्टर को ढूँढने में मदद मांगती है, जो कि कुछ समय पहले तक उसके पास मौजूद था और अब मिसिंग था। वो दोनों किसी तरह से होटल के ग्राउंड फ्लोर तक पहुँच जाती हैं। तभी उन लोगों को बहुत सारे लोग चारों ओर से घेर लेते हैं। एलिना को पता चलता है कि ये वही लोग हैं जो किसी तरह से उस वेडिंग पार्टी से बच गए थे और उसी होटल्स के रूम में रह रहे थे। हेक्टर को उन्हीं लोगों ने बंदी बना के रखा हुआ था। वो सभी लोग एलिना से बाहर की कीज की डिमांड करने लग जाते हैं। कीज के बदले में वो लोग हेक्टर को छोड़ने के लिए तैयार थे। एलिना उन लोगों की बातों से बहुत ज्यादा घबरा जाती है और वो उन लोगों को होटल्स के सप्लाईज की की दे देती है। एलिशिया वहीं पास में मौजूद एक कमरे में मौजूद बहुत सारे अनडेड को देखती है और वो उस रूम का दरवाजा खोलकर उन अनडेड को बाहर निकाल देती है। उन अनडेड के बाहर आने के कारण होटल के बाकी गेस्ट का ध्यान डिस्ट्रैक्ट हो जाता है। एलिना और एलिशिया इस मौके का फायदा उठाकर एक कमरे के अंदर छिप जाती हैं। वहाँ पर उन लोगों की मुलाकात मेडिसिन और स्ट्रैंड से होती है, जो कि अनडेड से बचकर वहीं पर छिपे हुए थे। नेक्स्ट सीन में हम लोगों को ट्रेविस और क्रिस को दिखाया जाता है, जो कि मैक्सिकन की ओर मूव कर रहे थे। ट्रेविस एक कार को स्टार्ट करने की कोशिश करता है, जबकि क्रिस वहीं मौजूद एक बिल्डिंग में सप्लाईज ढूंढने के लिए चला जाता है। क्रिस उस बिल्डिंग में मौजूद एक ग्रुप से कुछ सप्लाईज को छीनकर बाहर आ जाता है, लेकिन वो इस बारे में ट्रेविस को कुछ भी नहीं बताता। वो दोनों उस गाड़ी में बैठकर आगे की ओर मूव कर जाते हैं। ट्रेविस इस बीच क्रिस को गाड़ी चलाना सिखाने की कोशिश करता है। उन लोगों की गाड़ी का फ्यूल खत्म हो जाता है। ट्रेविस और क्रिस को उसी जगह पर रात बिताने के लिए रुकना पड़ जाता है। क्रिस ने जिस ग्रुप से उन लोगों का सामान चुराया था, तभी वो ग्रुप एक ट्रक में बैठकर वहां पर पहुंच जाता है। वो ग्रुप क्रिस और ट्रेविस का बहुत टाइम से पीछा कर रहा था। ट्रेविस के पूछने पर वो ग्रुप उन लोगों को बताता है कि वो लोग अमेरिकन्स हैं और वो लोग एक ट्रिप पे थे जबकि एपोकैलिप्स शुरू हुआ था। वो सभी लोग क्रिस के अनडेड का सामना करने को देखकर बहुत ज्यादा इम्प्रेस थे। वो सभी लोग ट्रेविस और क्रिस को अपने ग्रुप में शामिल होने के लिए कहते हैं। क्रिस बहुत कुछ उन लोगों को पसंद करने लगा था। वो तुरंत ही उन लोगों को ज्वाइन करने के लिए हाँ कह देता है कि ट्रेविस को उन अमेरिकन्स के ऊपर बिल्कुल भी ट्रस्ट नहीं था, लेकिन वो क्रिस का साथ देने के लिए उन लोगों को ज्वाइन कर लेता है। वो सभी लोग उस रात को उसी कैंप में बिताते हैं और अगले दिन सुबह उस ग्रुप के लोगों के ट्रक में बैठकर वहां से रवाना हो जाते हैं। रास्ते में उन लोगों का पूरा ग्रुप एक फार्म हाउस को देखकर वहां से कुछ सप्लाईज को लेने के लिए रुक जाता है। उस ग्रुप का सामना वहीं पर रहने वाले एक फार्मर से होता है। उन लोगों की उस फार्मर से लड़ाई होने लग जाती है। एक अमेरिकन के पैर में उस फार्मर की गोली लग जाती है। क्रिस ये देखकर बहुत ज्यादा बौखला जाता है और वो तुरंत ही उस फार्मर को मार डालता है। ट्रेविस क्रिस को इस तरह से देखता है और बहुत ज्यादा परेशान हो जाता है।